अब कभी नहीं छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज जी फाइव के साथ, बिल्कुल फ्री अफिस्तर से कह रहे थे, डोक्टर सीवी ने अपना मेंडल बेलेंस को दिया है यह मानसी करूप से ठीक नहीं है, कोई मेंडल बैलेंस नहीं कोया इसने, इसका दिमांग हिकाने पे यह ना सब नाटक कर रहा है ताकि पुलिस से ना पकड़े यह अपने फाइदे के लिए हम सब को बेववकूफ बना रहा है अपने फाइदे के लिए लोगों को बेववकूफ बनाना अपचैसे लोग करते होंगे ज़स्तर से मानसिक्सिती सच में खराब है अगर इतना ही दिमाग खराब होता ना तो क्या पुलिस के गोली मानने से जज पहले ही वो अचानक से पागल हो जाता हाँ वाह ये कुछ भी कर ले पर कोई नहीं मानेगा कि ये पागल है आपको कैसे पता किस मोमेंट पे डॉक्टर शिफ की दिमागी हालत खराब हुई इसका मतलब आप भी माँ थी ना ये देखने के लिए कि पुलीस डॉक्टर शिफ को मारती है या नहीं हाँ थी मैं वहाँ और क्यों नहीं होती मैं वहाँ पे हाँ आज के डेट में ये शिफ हमारे लिए सबसे बड़ा खत्रा है तो मुझे इस कन्फर्म करना था कि पुलीस ने डॉक्टर शिफ को मारा या नहीं नहीं कन्फर्म करना था कि मेरी फैमिली सेफ है या नहीं इसके लिए पुलिस कोई रेस्ट्रेप लेगी मैं उसके साथ होंगी क्योंकि इस वक्त हमारे परिवार के लिए शिफ सबसे बड़ा खत्रा है वो हमारे परिवार के लायक ही नहीं है किस वक्त वो किसकी जान लेने कोई भरोसा ही नहीं अरे उसने अपनी मा को नहीं छोड़ा उसे मार डाला तो हम क्या चीज है किस अपना खुश नहीं है मंदिना जो शिफ के बारे में तुम इतनी कड़वी बातें कर रही हो सरु उसकी हालत देखो जिस साथ भी को अपना खुश नहीं है वो किसी दूसरे की जान क्या लेगा हमारा बच्चा है वो हमारा खुन है मैं जो कह रहा हूं मेरी बात पर यकेंगरू तो नाटक नहीं कर रहा है उसकी दुआ के अलग ठीक नहीं है अग्मान के लिए उसको अकिला चोड़ दो उसको परेशान मत करो मत कर उसको परेशान बस कीजे माई साथ करें और देखें सारे एपिसोड बिल्कुल फ्री